सो हाँ जी guys, welcome back to my channel Harpreet vlogs. I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं हमेशा की तरह spouse open work permit Canada के अपडेट के बारे में, लेटेस्ट पीपीआर्स के बारे में, डॉक्यूमेंट रिक्वेस्ट के बारे में। और वीडियो अच्छी लगी और इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करके जाना जी। आप मेरी वीडियो देखते जरूर है बट लाइक नहीं करके जाते, सो प्लीज़ लाइक जरूर करके जाना। नीचे सब्सक्राइब का बटन है, अगर नए व्यूअर्स हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाना, रेड कलर का बटन है जी। चलिए करते हैं जी वीडियो की शुरुआत। सो गाइस, आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं हमारी पहली टाइमलाइन के साथ। Hi group, my wife and daughter got PPR for Sowp and study permit just now. I am studying in Vancouver. मतलब इन्होंने, इनकी जो वाइफ है जिन्होंने मैसेज किया, उनकी वाइफ और डॉटर जो है वो पीपीआर उनको आ, मिल गई है spouse open work permit Canada की, और साथ ही साथ उनकी जो डॉटर है उनको स्टडी परमिट की पीपीआर मिल गई है। I am studying in Vancouver. I had applied for visitor visa also on 15 September after 7 September announcement and we had got PPR for visitor visa on November 15। मतलब 15 नवंबर को इनको विजिटर वीजा के भी पीपीआर मिल गई थी। And got the passport back from Delhi today. ठीक है, इनको दिल्ली से जो विजिटर वीजा की स्टैंप लगने के बाद भी जो है पासपोर्ट स्टैंप होकर भी इनको मिल गए हैं। And got another PPR for spouse open work permit and study permit. मतलब इनको विजिटर वीजा मिलने के बाद साथ ही साथ spouse open work permit Canada की एंड स्टडी परमिट की भी जो है पीपीआर मिल गई है। मतलब मतलब ही इज़ वेरी लकी कि इनको विजिटर वीजा भी मिल गया and spouse open work permit Canada भी मिल गया है ना, जो स्टडी परमिट भी मिल गया, मतलब तीनों चीज़ें एक साथ मिल गई है। और उसके बाद बात करते हैं इनकी जो spouse open work permit की जो टाइमलाइन है उसके बारे में। अप्लाइड 19 मार्च, मतलब 19 मार्च को इन्होंने फाइल लाई। मेडिकल एक्सपायर हुआ जी इनका 20 जून को। अपफ्रंट मेडिकल इन्होंने दोबारा लगाया 9 जुलाई को। मेडिकल अपडेट हो गया जी इनका 9 सितंबर को। रिव्यू स्टार्ट हो गया इनको 4 अक्टूबर को। एंड पीपीआर 30 नवंबर, मतलब आज, मतलब सॉरी कल जो है इनको 30 नवंबर को पीपीआर इशू हो गई थी। ठीक है जी। I am putting all this detail so that many who are in similar situation can benefit. मतलब इन्होंने बोला कि आ, मैंने ये सारी डिटेल इसलिए बताई है ताकि सभी को इसका जो बेनिफिट है मिल सके, जैसे कि मैं आपके लिए ये पॉजिटिव न्यूज़ लेके आ रहा हूँ। ठीक है जी। And I only sent emails and web form after from this group and said that we should send emails. मतलब इन्होंने बोला है कि मैंने जो है एम्बेसी को मेल्स भी किए, वेब फॉर्म भी किए, उसके बाद ये जो पीपीआर इशू हुई है। ठीक है जी।
Hope this helps, मतलब पॉजिटिविटी है जी। देखो विजिटर वीजा भी अप्रूव हो गया, ठीक है। उसके बाद spouse open work permit Canada भी अप्रूव हो गया इनका, ठीक है जी। उसके बाद है जी गॉट डॉक्यूमेंट रिक्वेस्ट फंड्स, मतलब डॉक्यूमेंट रिक्वेस्ट जो है वो इसकी आई है बैंक स्टेटमेंट लास्ट थ्री मंथ्स की एंड बैलेंस सर्टिफिकेट। मतलब इन्होंने अपनी फाइल जो लगाई थी वो लगाई थी दिसंबर 2020 में, पूरे एक साल बाद एक दिसंबर को इनको डॉक्यूमेंट रिक्वेस्ट आई है कि अपने लास्ट थ्री मंथ्स की बैंक स्टेटमेंट हमें दिखाइए, ठीक है जी, बैलेंस सर्टिफिकेट दिखाइए। इन्होंने मतलब एम्बेसी इनको क्रॉस चेक कर रही है क्या आपने जो एक दिसंबर 2020 में अपनी बैंक स्टेटमेंट लगाई थी या फिर बैलेंस सर्टिफिकेट बैलेंस सर्टिफिकेट जो अपना दिखाया था क्या वो अभी भी सेम है, उसे चेक करने के लिए इन्होंने इनको मतलब I hope कि डॉक्यूमेंट रिक्वेस्ट आई है। तो मैं आप सभी को सजेस्ट हमेशा से करता हूँ कि अपने जो डॉक्यूमेंट्स हैं हमेशा रेडी रखिए, प्रिपेयर रखिए, फंड्स मेंटेन रखिए, ठीक है जी। कभी भी अपने फंड्स उसको ना खर्चो, दैट इज़ मतलब कभी भी डॉक्यूमेंट रिक्वेस्ट आने के चांस है। सो, इन्होंने अपनी जो फाइल है वो लगाई थी जी दिसंबर 2020 को एंड बायोमेट्रिक पहले से ही एक बार रिफ्यूज़ल थी, मतलब पहले से हो चुकी थी क्योंकि इनकी एक बार रिफ्यूज़ल थी, ठीक है जी। उसके बाद मेडिकल भी अफरेंट सी, मेडिकल पास मेरा नवंबर सेवनटीन हुआ सी, मतलब इन्हों जो मतलब इनका जो मेडिकल पास हुआ था वो हुआ था जी सेवनटीन नवंबर को। आज सवेरे डॉक्यूमेंट रिक्वेस्ट आ गई, मतलब इन्होंने पूछा कि डॉक्यूमेंट रिक्वेस्ट आने के बाद पीपीआर के कितने चांस है। देखो जी, अगर आपके फंड्स और बैंक स्टेटमेंट वगैरह सब कुछ मेंटेन है तो आपको पीपीआर आने के पूरे पूरे चांस है। जैसे ही आप जो अपने डॉक्यूमेंट अपलोड करोगे एम्बेसी को, वैसे ही आपको पीपीआर जो है विद इन टेन और फिफ्टीन डेज मिल जाएगी। और उसके बाद बात करते हैं जी एक मेडिकल अपडेट के बारे में। हिमांशु मल्होत्रा ने मेरी एक वीडियो के ऊपर कमेंट किया, वीरे मेरी भी फाइल 12 अक्टूबर 2020, मतलब इन्होंने अपनी फाइल जो है वो 12 अक्टूबर 2020 को लगाई एंड मेडिकल मार्च में करवाया था, मेरा मेडिकल पास हो गया 23 नवंबर को एंड हुन की उम्मीद है, मतलब मेडिकल इन्होंने अपना जो मार्च में करवाया था और उसके बाद 23 नवंबर 2021 मतलब रिसेंटली सात दिन पहले इनको मेडिकल पास भी हो गया। सो आई सजेस्ट कि वेट कीजिए। मेडिकल पास होने का मतलब यही है कि आपकी जो फाइल है वो पिक हो गई, ठीक है, वो उन्होंने आ, उसको देखना शुरू कर दिया। अगर आपकी फाइल कम्प्लेक्स ना हुई, कम्प्लेक्स का मतलब होता है कि अगर उनको कंफ्यूजन दिखी फाइल में, ठीक है जी, कॉम्प्लिकेटेड फाइल लगी तो रिजल्ट डिले हो जाता है। और अगर आपकी फाइल उनको बिल्कुल क्लियर सब हरे मतलब हर एक डॉक्यूमेंट क्लियरली अगर आपने लगाया हुआ है तो आपको पीपीआर आने के चांस भी पूरे पूरे हैं, ठीक है जी। सो होपफुली आपको 15 डेज में रिवर्ट मिल जाए। जैसे भी आपको रिजल्ट मिलता है आप हमारी जो वीडियो पर ऐसी कमेंट करना ताकि मैं सभी के साथ शेयर कर सकूं, ठीक है जी। सो आज की वीडियो में हमने डिस्कस की है सिर्फ एक पीपीआर, एक medical request, sorry document request और उसके बाद एक मेडिकल अपडेट। सो कल की वीडियो में आई होप बहुत सारी पीपीआर्स, क्योंकि आज भी मैंने सुना है कि किसी एजेंट के पास थ्री डॉक्यूमेंट रिक्वेस्ट और दो इंटरव्यू हैं, क्योंकि आजकल डॉक्यूमेंट्स रिक्वेस्ट और इंटरव्यूज जो हैं वो ज़्यादा चल रहा है। आज भी तीस जो है इंटरव्यू, मतलब तीस इंटरव्यू हुए हैं दिल्ली एम्बेसी के आगे, और उसमें से दो जनों ने मेरी, दो जनों के साथ मेरी पर्सनली बात हुई है, उन्होंने बोला है कि मेरा जो है इंटरव्यू बहुत अच्छा हुआ है और पीपीआर आने के पूरे पूरे चांस है। सो अगर किसी का इंटरव्यू आया है तो पूरे कॉन्फिडेंस के साथ जाइए, अपना हर एक डॉक्यूमेंट्स अपने साथ लेकर जाएं, पूरे कॉन्फिडेंस के साथ उनको आंसर करें, ठीक है जी, अपनी पूरी प्रेपरेशन के साथ जाएं। वैसे तो जिसकी फाइल जेन्युइन होती है उसके उसे मतलब हर एक आंसर ऑलरेडी पता ही होता है, सो पर फिर भी आप एक बार अपना Sowp स्टेटमेंट ऑफ पर्पस, ठीक है, वो जरूर रीड करके जाएं, ताकि एम्बेसी वाला क्वेश्चन बाद में पूछे, आप आंसर उसे पहले दे दें, ठीक है जी। तो ऐसे होना चाहिए, मतलब आपको पीपीआर कंफर्म हो कि अगर मेरा इंटरव्यू आया तो पीपीआर आनी ही चाहिए। सो ये थी जी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करके जाना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाना जी, वीडियो को शेयर जरूर करो ताकि पॉजिटिविटी जो मैं आपके लिए हमेशा लेके आने की ट्राई करता हूँ, ठीक है जी, वो आगे जरूर जाए। और कल की वीडियो में मिलते हैं जी, होपफुली बहुत सारी पीपीआर आएंगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करके जाना। Till then bye bye, take care.